प्रोग्राम कर रहे हैं यह करवा चौद का प्रोग्राम है करवा चौद पर सभी को पता है वैसे तो सबसे पहले देशवासियों प्रदेशवासियों और सभी मेरी बहनों माताओं और मेरी सखी सहीलियों को बहुत बधाई और शुब कामना है देना चाहूंगे साथ ही मैं आज करवा चौद के मौके पर प्रोग्रामस ने फांडेशन के वज़े से किया गया है इसका सबसे मेन उद्देश जो है कि संदर साल में जो करवा चौद आई यह बहुत ही शुब है और शुब के साथ है मैं चाहती हूँ कि सब महिलाएं एक साथ बैठ कर अपनी स अपने सुहाग की दूआ मांगने के लिए एक साथ कथा सुनेंगी क्या है क्या है क्या है क्या हमारे बुजूर्ग है जो हमें बच्वन से हम से सुनते आए तो उन्हीं बुजूर्गों के द्वारा तो कथा सुनाई जाएगी जिसमें जो सुहागन थी वो भी है जो है कि अपनी वाले डाइम में अपने सुवाग के लिए करें लेकिन अभी से वह इस तरह के सपने देख रही एक अच्छा रहे मेरा सुआँ जहां भी हो अमरू हो तो उस वजे से एक निया से लेकर बुज़ूर्ग महिला तक सब महिला ओं का यहां पर सहीं होगी शेत्र से महि महिला जिसे मैंने आपको बताया था कि 451 से ज्यादा है वैसे महिला लेकिन 451 महिला हैं जिनको हम आज कथा सुनाने जा रहे हैं और हमारा मकसद यहां पर सब एक ही है कि हम लोग समाज में भागी दादी रखते हैं बराबर की साथ ही हम अपने सुहा के लिए अमर सुहा के लि सबसे पहले तो मैं आपको मेरा परिचे बता दूं कि मैं सवीता शर्मा प्रदेश अद्यक्षर ब्राह्मन मासबा हूं और सनेलता भारदवाजी ने यह जो आयोजन किया है यह बहुत साधुबाद के लायक है और मैं तो यही कहूंगे कि यह हमारी भारतिय संस्क्रती है जिस में करवा चोथ को बिल्कुल निर्जला बिल्कुल बिना अन बिना जल के यह लोग करते हैं तो एक भामना है भामना प्रदान यह त्योहार है और हिंदुस्तान में यह यहीं नहीं अगर बाहर इंडिया के बाहर भी अगर कोई लोग रहते हैं वो लोग भी इसी तरह से इस बहुत रदे से धन्यवाद देती हो हम देख रहे हैं भारत वर्ष में मनाया जानल साधगी से अखंड सुहाग के प्रतिक करवा चोत्य व्रत की कता सुनने के लिए यहां पर सही महिलाए एकरचित हो चुकिये 451 महिलाए एक साथ यह पिकास सुनेंगी और कहते हैं कि एक साथ करा सुनने का जो महत मिलता है वो बहुत पुन्यकारी फल होता है इस तरह के सुहाग की रक्षा की जाती है धन्यवाद